Hello everyone, welcome back to Medicolozy Nursing Services. आप सभी साथियों का आपके अपने YouTube channel Medicolozy Nursing Services में फिर से स्वागत है। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी फ्यूचर Nursing Officers को पता है, आप सभी लोगों ने AIIMS Norcet 6 का यहाँ पे फॉर्म फिल किया हुआ है और वैकेंसी के रिगार्डिंग जो अपडेट आने वाला था वो AIIMS की तरफ से यहाँ पे रिलीज़ हो चुका है। वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि AIIMS में इस बार कितना वैकेंसी निकल के आया हुआ है और कौन-कौन से ऐसे AIIMS हैं जहाँ पे वैकेंसी नहीं आया है और जो सिलेक्टेड AIIMS है जहाँ पे वैकेंसी को यहाँ पे उन लोगों ने ऐड ऑन किया है। तो कंप्लीट जानकारी वीडियो के माध्यम से आपके साथ कवर करने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Nursing Profession से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको Medicolozy Nursing Services provide करवाते हैं, तो अप टू डेट रहने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी लोगों के लिए रहने वाली है, आप सभी लोगों का यहाँ पे सिटी का अपडेट हो चुका है आपके एडमिट कार्ड में। यदि आपने अभी तक आपके एडमिट कार्ड में अपना सिटी का सिटी का लोकेशन नहीं देखा है तो प्लीज़ अपना सिटी का लोकेशन देख लीजिएगा, ताकि आपको ट्रांसपोर्टेशन में ईजिली हो थोड़ा। और बहुत सारे बच्चों का अलग-अलग जगह पे यहाँ पे सिटी अलोकेट हुआ है, तो प्लीज़ एक बार ज़रूर देख लीजिए ताकि एट द टाइम आपको प्रॉब्लम फेस करना ना पड़े, ठीक है। तो आज का जो अपडेट आप सभी लोगों के लिए रहने वाला है, यहाँ पे मैं डिटेल में हर एक जानकारी बताने वाला हूँ। साथ में आप बात आप बताऊँगा आपको रिजर्व कैटेगरी का सीट कितना है, ओबीसी का कितना है, एससी का कितना है, एसटी का कितना है, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट का कितना है, ठीक है, मेल फीमेल और टोटल सीट का हम यहाँ पे बात करने वाले, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस बार कौन से AIIMS में कितना सीट यहाँ पे रिजर्व हुआ, ठीक है। AIIMS बठिंडा का यदि मैं बात करूँ तो फीमेल कैंडिडेट के लिए 35 सीट है, वही बात करूँ मैं मेल कैंडिडेट के लिए 6 सीट रखा है, ठीक है। तो ये फीमेल में 36 और मेल में 6 सीट का आप लोगों को क्राइटेरिया पता है, 80-20 का रेशियो चलता है, तो आप लोगों को यहाँ पे बिल्कुल शॉक्ड होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। यदि 1500 सीट आया है तो ओनली 300 से 400 सीट ही मेल का होगा, बाकी सारा फीमेल कैंडिडेट को रिजर्व हो जाएगा, ठीक है। तो ये बैलेंस गुड है AIIMS की तरफ से, भाई लड़कों के लिए कुछ भी नहीं छोड़ा है, ठीक है। हाँ, AIIMS भुवनेश्वर कुमार, AIIMS भुवनेश्वर में 46 सीट फीमेल्स कैंडिडेट का है और 13 सीट्स किसका है, मेल कैंडिडेट का, ठीक है। फीमेल पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट का 6 सीट है भाई, male P male PWBD candidate का कितना, 1 सीट रखा है। तो यदि AIIMS बठिंडा की मैं बात करूँ तो 48 सीट्स यहाँ पे उन लोगों ने रखा हुआ, ठीक है। ये अनरिजर्व कैटेगरी का बात है। वही बात करें ओबीसी कैंडिडेट का, तो ओबीसी कैंडिडेट का नील सीट रखा गया है, एससी कैंडिडेट का नील सीट रखा गया है और एसटी कैंडिडेट का भी पूरा नील सीट यहाँ पे रखा गया है, ठीक है। ओनली AIIMS बठिंडा में ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट का 5 सीट है फीमेल कैंडिडेट का, और एक, एक सीट जो रखा गया है वो मेल कैंडिडेट का यहाँ पे रखा गया है। तो टोटल यदि मैं बात करूँ AIIMS बठिंडा में तो 56 सीट्स यहाँ पे रिजर्व किया गया है, ठीक है। तो AIIMS भुवनेश्वर की बात करें, अगेन फीमेल कैंडिडेट का बात करेंगे, 46 सीट फीमेल कैंडिडेट का है। मेल का कितना है, तेरह सीट रखा गया है। वही बात करेंगे फिर से अगेन फीमेल पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट का बारह सीट रखा गया है। ऐसे एम्स बठिंडा की मैं टोटल सीट का बात कर लूँ स्टूडेंट्स, ऐसे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। 186 पोस्ट यहाँ पे एम्स भुवनेश्वर कुमार का यहाँ पे रखा गया, ठीक है। एम्स बिलासपुर की बात करूँगा मैं तो 58 सीट्स यहाँ पे रखा गया, ठीक है। एम्स दियोधर की बात करेंगे हम फिर से 182 सीट्स यहाँ पे रखा गया है। एम्स गोरखपुर की बात करेंगे one nine one one nine यहाँ पे सीट यहाँ पे रखा गया है, ठीक है। एम्स गुवाहाटी की बात करेंगे 100 सीट्स यहाँ पे एम्स गुवाहाटी में रिजर्व किया गया हुआ है, ठीक है। एम्स कल्याणी की बात करेंगे 42 सीट्स है। एम्स मंगलगिरी की बात करेंगे 89 सीट्स रखा गया है। दोनों का मेल और फीमेल कैंडिडेट का मैं कॉमन सीट आप सभी लोगों के सामने बता रहा हूँ, ठीक है। एम्स नागपुर, एम्स नागपुर में 50 सीट है, ठीक है। एम्स रायबरेली में कितना है, 90 सीट है, ठीक है। एम्स न्यू दिल्ली में 160 सीट रखा गया है। एम्स पटना में 200 सीट रखा गया है। एम्स रायपुर में आपको 53 सीट रखा गया है और एम्स ऋषिकेश में 51 सीट रखा गया है, ठीक है। और एम्स विजयपुर और जम्मू में कितना है, 88 सीट। और इस प्रकार से यदि आप इसको ग्रैंड टोटल करोगे स्टूडेंट्स तो जो ग्रैंड टोटल आपके सामने निकल के आएगा पैरामीटर्स पंद्रह चौबीस सीट टोटल यहाँ पे रिजर्व किया गया है, ठीक है। तो अब बच्चों के मन में सवाल उठता है कि भाई इतना कम सीट क्यों आ रहा है, क्योंकि देखो एम्स क्या कर रहा है कि हर सिक्स मंथ में एग्ज़ाम को कंडक्ट करवा रहा है। यदि ये यह जो एग्ज़ाम होता वो एक दिन आ, साल में एक ही बार होता तो I hope आपका जो सीट्स है वो आपको थ्री थाउजेंड से प्लस देखने को मिलता है, ठीक है। बट क्या होता है कि अभी जब एग्ज़ाम दो बार हो रहा है तो फिर इतना रिक्रूटमेंट पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो I think ये भी एक रीज़न हो सकता है। और सीट्स देख के स्टूडेंट्स बिल्कुल भी घबराना नहीं है। जो बच्चे जिस तरीके से अपनी मेहनत को कंटिन्यू कर रहे थे, जिस लगन से आप स्टडी कर रहे थे, उसी लगन से आपको स्टडी करना है। सीट्स कितना भी आ रहा है उसके बारे में आपको नहीं सोचना है, बस क्या करना है, अपनी स्टडी पे अच्छे से फोकस्ड हो जाना है, ठीक है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत सारे बच्चे ये जो पोस्ट यहाँ पे एम्स ने निकाला है उसको देख के बहुत ज़्यादा अचंभित हो चुके होंगे, एनजाइटी हो गया होगा, ठीक है। तो बट ऐसा नहीं करना, ठीक है, क्योंकि आप लोगों की सालों की मेहनत है, ठीक है, उसको ऐसे बेस्ट नहीं जा सकते। आप लोगों को अच्छे से मेहनत करना है। एम्स का कितना भी सीट आता है तो आपको क्या करना है कि आपको एक सीट पे क्या लेना है, सिलेक्शन लेना है, ठीक है। तो I think आप लोग समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। भाई आप लोग बिल्कुल भी पोस्ट के रिगार्डिंग मत घबराइए, क्योंकि जो एम्स ने सीट्स निकाला है वो अदर वैकेंसी की बात करूँ तो उनके इक्वली यहाँ पे सीट्स निकला हुआ है, ठीक है। अभी ई एस I C का वैकेंसी है तो उसमें भी इतना सीट्स नहीं है, ठीक है। बट हाँ, यहाँ पे मेल कैंडिडेट का फिर से यहाँ पे डिसएडवांटेज होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे एटी ट्वेंटी का रेशियो चल रहा है, तो अराउंड three hundred to four hundred seat भी मेल कैंडिडेट को नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो उससे हो सकता है कि आपको जो रैंक है वो आपको अंडर थाउजेंड के में लाना पड़े, ठीक है। तो ये एक डिसएडवांटेज आपके लिए हो सकता है मेल कैंडिडेट के लिए, ठीक है। तो बट फिर भी घबराना नहीं है, ठीक है।
आप लोग अच्छे से मेहनत करिए और जी जान लगा के मेहनत करिए, क्योंकि अब ज़्यादा वैकेंसी नहीं आ रहा है AIIMS में। पहले अच्छा खासा वैकेंसी आया करता था, बट अभी डिवाइडेड हो गया है, ईयर में दो बार वैकेंसी आता है, तो इसलिए पोस्ट भी डिवाइडेड हो चुका है, ठीक है। तो आई थिंक ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए रहने वाला है, तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट के साथ, और अपना सिटी आप एक बार अच्छे से चेक कर ले ताकि आपको इजीली आप लोकेट कर पाए अपने सेंटर को, ठीक है। और वीडियो का लिंक ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर कर दीजिएगा। सीट्स कम है बट पैनिक नहीं होना है, स्टडी पे और अच्छे से फोकस करना है, ठीक है। तो उस लिंक ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करिए, और किसी को कुछ भी डाउट्स होता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता है, या नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा नंबर मिलेगा, वहाँ से हमें कॉल या मैसेज भी कर सकता है। Thank you so much guys.